अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Ramzan special recipe chicken bhuna roll की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार है और हम इसको घर पे कैसे इजीली बनाएंगे तो चलिए देखते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली हूँ, उसमें हम तीन से चार चम्मच तेल गरम करेंगे और तेल जैसे गर्म हो जाएगा उसमें हम आधा चम्मच ज़ीरा डाल देंगे और उसके बाद तीन बड़ी प्याज को एकदम बारीक चॉप करके हम इसमें डाल देंगे और ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस इतना ही करेंगे। इसी में मैं ये 300 ग्राम बोनलेस चिकन डाल दूँगी, जिसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ और ये डाल के भी इसके साथ हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो गैस के फ्लेम को जो है हमें हाई रख के ही इसको भूनना है और जब चिकन थोड़ा सा अच्छा सा पक जाएगा तो हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पे मैं एक छोटा टमाटर बारीक काट के डाल दूँगी और एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट वो डाल देंगे और इसको अच्छे से हम भून लेंगे जब तक कि इसका कच्चापन नहीं निकल जाता। तो चिकन की क्वांटिटी जो है वो आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इसी में मैं डाल दूँगी आधी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई और शिमला मिर्च डालने के बाद जो है इस तो पाउडर मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे आधा चम्मच किचन किंग मसाला, नमक, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर। ये डालने के बाद अच्छे से इसको हम भून लेंगे 10 से 15 मिनट के लिए। जब अच्छे से भून जाएगा तब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और गैस को बंद कर देंगे। तो हमारी फीलिंग जो है वो रेडी है। अब यहाँ पे मैंने मैदे में जो है थोड़ा सा तेल डाल के, नमक डाल के जो है इसका नॉर्मल आटा हम जैसे गूंदते वैसे गूंद के रेडी कर लेंगे। और ये अंडा जो है जैसे हम नॉर्मल अंडा फ्राई करते हैं सिंपल नमक डाल के, वैसे हम फ्राई करके ले लेंगे। तो ये दोनों चीज़ जब रेडी हो जाएगा तब हम इसके रोल बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने दोनों जो है वो रेडी करके रख ली हूँ। अब इसके हम रोल बना लेंगे। तो रोल बनाने के लिए हम थोड़ा सा पेड़ा लेंगे और थोड़ा सा तेल लगा के इसको बेलेंगे। तो यहाँ पे जो है इसमें गोल, एकदम गोल प्रॉपर शेप नहीं आएगा। तो आप जैसे इसको जितना पतला कर सकते हैं उतना पतला आप इसको लंबा जो है वो बेलते जाइए। तो ये देखिए इतना ये लंबा बेल कर जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा-थोड़ा खींचते भी जाएंगे और जितना हो सके उतना हम पतला बेलेंगे। तो बेलने के बाद जो है इसके ऊपर हम एक अंडा रखेंगे फ्राई किया हुआ, उसके बाद चिकन भुना रखेंगे जो हमने रेडी करके रखे थे और इसको हम रोल कर लेंगे। तो ये मैं अंडा और जो है आटा दोनों भी इसलिए गूंद कर रेडी करके रखी थी ताकि वीडियो जो है बहुत लंबी हो जाती है। तो आप लोग जो है इसी तरह बनाइए।
तो ये देखिए इस तरह हम इसको रोल करेंगे। पहले इसको दो बार इसको पहले रोल करेंगे, फिर दोनों साइड से उठा के इस तरह हम इसको रोल करते जाएंगे और खींचते हुए जाएंगे। और मैंने तेल को जो है गरम करने के लिए रख दी हूँ। तो तेल जैसे गरम हो जाएगा तब हम इसको रोल को भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ पैन में, आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो चारों तरफ से हम इसको चेंज करते हुए इसकी साइड को धीमी आंच में इसको हम फ्राई कर लेंगे और इसकी साइड को जो है चेंज करते हुए जाना है। तो ये देखिए अब ये चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुका है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और मैं आपको इस कट करके भी दिखाती हूँ कि ये कितना मज़े का और कितना अच्छा बना है। आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें। तो ये देखिए, तो फ्रेंड्स हमारा चिकन भुना बनके बिल्कुल रेडी है। आप इसे पुदीने की चटनी या मेयोनीज़ के साथ खाइए। और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें मेरे चैनल को और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। और जिन्होंने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।